डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मिथुन यानी कि Gemini के लिए बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे शनि महाराज और बृहस्पति महाराज के डबल इम्पैक्ट के बारे में। जब भी ये दोनों ग्रह मिलकर किसी एक ग्रह को प्रभावित करते हैं तो उसको बहुत एक्टिवेट कर देते हैं। ऐसा आमतौर पर गोचर में हर साल होता ही है कि कोई ना कोई एक भाव इन दोनों से प्रभावित होता है, यानी कि मिलकर एक भाव को प्रभावित करते हैं, कभी-कभी दो को भी करते हैं। तो वैसा ही इस साल भी होने वाला है। इस साल आपके लिए शनि महाराज और बृहस्पति महाराज मिलकर आपके ग्यारहवें स्थान को यानी कि लाभ स्थान को और तीसरे स्थान को इम्पैक्ट करने वाले हैं, यानी कि इन दोनों भावों को ही बहुत एक्टिवेट करने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम इन्हीं बातों पे चर्चा करेंगे कि जब आपके लिए दोनों भाव एक्टिवेट होंगे तो आपके जीवन में क्या-क्या बदलाव आ सकते हैं, किन-किन चीज़ों पर आपको कार्य करना चाहिए इस समय का फ़ायदा उठाने के लिए, और कुछ नकारात्मक पॉइंट्स भी डिस्कस करूंगा और वीडियो के अंत में उपाय भी बताऊंगा हर बार की तरह। कहाँ से देखें राशिफल हर बार बताता हूँ, समझाने की कोशिश करता हूँ कि लग्न राशि से और चंद्र राशि से अलग-अलग राशिफल नहीं बन सकते। मेरे हिसाब से अगर आप लग्न से देखेंगे बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, लेकिन जिनको अपना लग्न नहीं कंफर्म, मुझे पता है कई लोगों को अपना लग्न नहीं पता होता, चंद्र राशि पता होती है, तो आप राशि से ऑब्जर्व कीजिए, गाइडेंस के लिए आप देख सकते हैं। इन शॉर्ट अगर आपका लग्न मिथुन है या आपकी चंद्र राशि मिथुन है, दोनों ही इस वीडियो को गाइडेंस के लिए देख सकते हैं। बात सकारात्मक पॉइंट से करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि आपके लिए जो दो भाव एक्टिवेट हो रहे हैं वो किस तरह से हो रहे हैं और कौन-कौन से हो रहे हैं। आपका ग्यारहवां स्थान यानी कि लाभ स्थान, क्यों? क्योंकि अभी 22 तारीख को, 22 अप्रैल को बृहस्पति आपके लाभ स्थान में आ गए और शनि महाराज तो ऑलरेडी तीसरी दृष्टि लाभ स्थान पर डाल रहे थे, आपको स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा। और इसके साथ ही शनि महाराज अपनी सप्तम दृष्टि आपके तीसरे स्थान पर डालेंगे और बृहस्पति महाराज अपनी पंचम दृष्टि आपके तीसरे स्थान पर डालेंगे, यानी कि ग्यारहवां भाव और तीसरा भाव दोनों ही बृहस्पति महाराज और शनि महाराज से डबल इम्पैक्टेड है। अब बात करते हैं, सबसे पहले शुरुआत करेंगे ग्यारहवें स्थान से।
लाभ स्थान है, कितना स्पष्ट है कि आपके लिए पूरा ही वर्ष लाभकारी होने वाला है। आपको कई तरह के लाभ मिलने वाले हैं। ये मॉनेटरी गेन्स भी हो सकते हैं, यानी कि पैसा भी आएगा। और क्योंकि नाम से ही स्पष्ट है कि लाभ स्थान यानी कि जीवन भी आपका लाभकारी स्थिति में रहेगा। केवल धन के हिसाब से ये साल आपको आगे नहीं लेके जाएगा, आपके पूरे जीवन को ही आगे लेके जाएगा। तो बहुत ही महत्वपूर्ण साल आपके लिए ये होने वाला है। लाभ स्थान का अपने आप में इतने अच्छी तरह से इम्पैक्ट होना मतलब कि व्यक्ति का जीवन कहाँ से कहाँ पहुँच सकता है। ये आपके ऊपर है कि आप अपने पुरुषार्थ से इस साल का कितना फ़ायदा उठाते हैं, क्योंकि जब लाभ स्थान एक्टिवेट होता है तो व्यक्ति के जो एफर्ट्स होते हैं, व्यक्ति की जो मेहनत होती है, उसके अच्छे रिजल्ट मिलना शुरू हो जाते हैं। तो मेहनत करना शुरू कर दीजिए, ये साल आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देकर जाने वाला है। ये इच्छाओं का स्थान होता है, इच्छा पूर्ति का स्थान होता है, यानी कि आपकी इच्छा पूर्ति, इच्छा ही नहीं आपकी कई इच्छाएं इस एक वर्ष में यानी कि मई 2023 से मई 2024 के बीच में अवश्य पूरी होने वाली हैं। कुछ ऐसी इच्छाएं जो अभी जागृत हुई हैं और कुछ ऐसी इच्छाएं भी जो कई लंबे अरसे से आपकी चली आ रही थी लेकिन पूर्ण नहीं हो रही थी। तो ये वर्ष इच्छा पूर्ति का है, ये रुके हुए कार्यों को पूर्ण करने का साल है। आप खुद पाएंगे कि आपके अंदर एक ऊर्जा आ जाएगी जहाँ पे आप अपने वर्षों से रुके हुए कार्यों को पूर्ण करने के लिए एक आपके अंदर संकल्प शक्ति जागृत होगी और आप अपने कई रुके हुए कार्य पूर्ण इस एक वर्ष में अवश्य करेंगे। तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको केवल लाभ स्थान के ही एक्टिवेट होने से मिलने वाले हैं। मैं हमेशा बताता हूं कि कुंडली में कुछ ग्रुप ऑफ हाउसेस होते हैं जिनको अलग-अलग नाम दिया जाता है। तीन छः दस ग्यारह मैं बहुत बार बता चुका हूँ, ये होते हैं उपचय स्थान। वह व्यक्ति जो आगे बढ़ता है उनकी कुंडली में तीन छः दस ग्यारह कहीं ना कहीं कनेक्टेड होते हैं और अगर किसी क्रूर ग्रह से होते हैं, मंगल शनि आदि आदि द्वारा, तो और अच्छा होता है। और जब इनमें से कोई भी भाव या एक या दो भाव बृहस्पति शनि द्वारा उस साल में एक्टिवेट हो जाते हैं तो व्यक्ति का जीवन आगे ही बढ़ता है। तो उपचय स्थान कौन-कौन से होते हैं? तीन छः दस ग्यारह। तो तीसरा तो हो ही रहा एक्टिवेट, उसके बारे में बात करेंगे। ग्यारहवां स्थान भी आपका एक्टिवेट हो रहा है, यानी कि दो उपचय स्थान आपके एक्टिवेट हो रहे हैं। तो ये वो वर्ष है जब आपका जीवन बहुत तेज़ गति से आगे बढ़ सकता है, नॉर्मल नहीं, तेज़ गति से। हम सब वेट करते हैं कि हमें एक ऐसा टाइम मिल जाए जहाँ पे हम मेहनत करें और अपनी मेहनत के दम पर बहुत आगे बढ़ें, या फिर हमें भाग्य का साथ मिले। अब यहाँ पे आपको दोनों ही मिलने वाला है। जैसा मैंने कहा ये उपचय स्थान है, लाभ स्थान है, तो लाभ प्राप्त होगा, मेहनत के अच्छे एफर्ट्स मिलेंगे। लेकिन ये भी तो देखिए कि शनि महाराज भाग्य स्थान के स्वामी हैं, वो भी यहाँ पर देख रहे हैं।
और बृहस्पति तो अपने आप भाग्य के कारक हैं, तो आपको भाग्य का भी साथ मिलेगा। यानी कि जीवन की रुकावटों को दूर करने के लिए, जीवन में लय प्राप्त करने के लिए और अपने अधिकतम कार्यों को पूर्णता की तरफ लेके जाने के लिए ये वर्ष बहुत अच्छा है। न केवल फाइनेंशियल टर्म्स में बल्कि पर्सनल टर्म्स में भी आप इस वर्ष बहुत ग्रो करेंगे। ये ग्रो का साल, ग्रोथ का साल है। सही भी कहूँ मिथुन के लिए ये पूरा ही वर्ष ग्रोथ का है। ये पूरा ही वर्ष अपने आप को दोबारा री इन्वेंट करने का है। तो इस वर्ष का आपको लाभ अवश्य उठाना है। इसके साथ ही ये स्थान काम त्रिकोण का स्थान भी है। मैं बता चुका हूँ तीन सात ग्यारह ये काम त्रिकोण के स्थान होते हैं। ग्यारहवां स्थान काम त्रिकोण का सबसे बड़ा और सबसे स्ट्रॉन्ग स्थान होता है। काम त्रिकोण क्या बताता है? आपके डिज़ायर्स। तो जैसे मैं बता ही चुका हूँ आपकी कई इच्छाएं पूर्ण होने वाली हैं। और क्योंकि जब हम काम त्रिकोण की बात करते हैं तो रिलेशनशिप की भी बात करते हैं। बहुत संभावना है कि आपका पहला रिलेशनशिप, जो लोग बहुत लंबे समय से सिंगल थे या फिर जो कभी रिलेशनशिप में आए ही नहीं, जो वो आ, जो भावना होती है उसको फील करना चाहते हैं कि एक रिलेशनशिप में व्यक्ति हो, तो उनके लिए भी ये साल बहुत अच्छा है। आपका नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है। और क्योंकि ये स्थान ग्यारहवां स्थान सप्तम से पंचम है, किसी भी भाव से त्रिकोण स्थान बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो क्योंकि ये स्थान सप्तम से पंचम है और अपने आप में हाउस ऑफ डिज़ायर्स है, वह लोग जो शादी करना चाहते थे लेकिन शादी नहीं हो रही थी, शादी में बाधाएं आ रही थी, रिश्ता अच्छा नहीं मिल रहा था, कंपैटिबिलिटी नहीं बैठ रही थी, सब कुछ ठीक था फिर भी कुछ विघ्न आ जा रहे थे, तो उनके लिए विवाह के योग बहुत अच्छे बन रहे हैं। ये मेरी बात का यकीन मानिए कि ग्यारहवां भाव भी शादी देकर जाता है। मैंने अपने पूरे ज्योतिष के जीवन में बहुत बार प्रेडिक्ट भी किया है केवल ग्यारहवें स्थान के कारण कि हाँ इस साल में आपकी शादी हो जाएगी। तो ये साल उनके लिए बहुत अच्छा है जो शादी करना चाहते थे, विवाह करना चाहते थे, बहुत ज़्यादा संभावना है कि आपका विवाह हो जाएगा। ये जो ग्यारहवां स्थान है दसवें से दूसरा स्थान है, यानी कि कर्म क्षेत्र की वृद्धि, तो करियर में आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, करियर में पैसा बढ़ाने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। बहुत ज़्यादा संभावना है कि आपकी प्रमोशन हो सकती है या ऑलरेडी आपको उसके संबंध में कुछ ना कुछ इंडिकेशन मिलना स्टार्ट हो गए होंगे। ये जो भाव है ये सप्तम से पंचम है, बता चुका हूँ। तो सप्तम ना केवल शादी के लिए, सप्तम बिजनेस के लिए भी देखा जाता है। तो बिजनेस में भी वृद्धि होगी और बिजनेस में भाग्य का भी साथ मिलेगा। क्यों? क्योंकि सप्तम से ना केवल पंचम, सप्तम से नवम भी एक्टिवेट हो रहा है, जिसके बारे में बात करेंगे। तो बिजनेस जो लोग करते हैं बहुत अच्छा साल है। और अगर आप नया बिजनेस स्टार्ट भी करना चाहते हैं उसके लिए भी पूरा ही वर्ष बहुत अच्छा है।
क्योंकि ये स्थान पंचम से सप्तम है, स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। और रिलेशनशिप का तो मैं बता ही चुका हूँ, जब पंचम की बात आ रही है, पंचम से सप्तम की बात आ रही है, यानी कि नया रिलेशनशिप भी आपका स्टार्ट हो सकता है। ये स्थान धन स्थान से दसवां स्थान है, यानी कि पैसे में स्टेबिलिटी रहेगी, इनकम के सोर्सेज तो बढ़ेंगे ही, जैसा मैंने कहा लाभ स्थान है, आपको नए नए इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन भी अवश्य प्राप्त होंगे। ये जो स्थान है ये तीसरे से नवम स्थान है, यानी कि आपके भाई बहन का भी भाग्य जागेगा। और अगर आप अपने भाई बहन के साथ मिलकर भी कुछ करना चाहते थे, वहाँ पे भी भाग्य का साथ मिलेगा। ये जो स्थान है ये नवम से तीसरा स्थान है, यानी कि आपके पिताजी का कुछ कार्य अटक रहा था तो वो आपकी मदद से पूर्ण हो सकता है, या किसी और सदस्य की, घर के सदस्य की मदद से पूर्ण हो सकता है, या किसी जानने वाले की मदद से पूर्ण हो सकता है। और क्योंकि ये स्थान अष्टम से चौथा है, कोई एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से भी आपको इस वर्ष में लाभ प्राप्त हो सकता है। तो केवल ग्यारहवें भाव के एक्टिवेट होने से ही आपके लिए इतनी सारी संभावनाएं बन जाती हैं। और मैं फिर से एक बार बोलूँगा, ग्यारहवां स्थान है, लाभ का स्थान है, वृद्धि का स्थान है, और ये स्थान लग्न से ग्यारहवां है, लग्न से लाभ स्थान है, यानी कि आपका पूरा जीवन ही इस वर्ष ग्रो करेगा, लाभपूर्ण जाएगा। बहुत अच्छा साल है, इस साल का उपयोग अवश्य कीजिएगा। अब तीसरे भाव की बात करते हैं की बात करते हैं। अब देखिए तीसरा भाव क्या है, पराक्रम का भाव है, भाई बहनों का स्थान है। बहुत सारे कारकत्व होते हैं एक भाव में, कई चीज़ों के लिए देखा जाता है, लेकिन प्रमुखतः साहस का स्थान है। अब देखिए साहस बढ़ रहा है, साहस को साथ किसका मिल रहा है? साहस को भाग्य के कारक बृहस्पति का साथ मिल रहा है, साहस को कर्म के कारक शनि का साथ मिल रहा है, और दोनों ही बहुत अच्छी पोजीशन में है आपके लिए। एक लाभ स्थान में है बृहस्पति महाराज और एक भाग्य स्थान में है, यानी कि साहस के साथ साथ जब इन दो चीज़ों की और युति होगी, यानी कि भाग्य और कर्म की, यानी कि आपका जीवन सक्सेसफुल ही होगा। कि पूरा वर्ष आपके लिए बहुत सक्सेस लेकर आने वाला है। तीसरा भाव स्किल्स का होता है, तो आप कोई स्किल बेस्ड कार्य करते हैं उसमें आपको अच्छा मौका मिलेगा आगे बढ़ने का, और कोई नया स्किल सीखने का अवसर प्राप्त हो सकता है। आप अपनी हॉबीज़ पर ज़्यादा ध्यान दे पाएंगे और अपनी हॉबीज़ को कहीं ना कहीं प्रोफेशनली भी यूज़ कर सकते हैं। ये कम्युनिकेशन का स्थान है, तो आपकी कम्युनिकेशन इंप्रूव होगी, और अगर आप कोई कम्युनिकेशन बेस्ड कार्य करते हैं तो उसमें भी आपको लाभ होगा। ये आपके भाई बहनों का स्थान है, तो आप अपने, आपके जो भाई बहन हैं उनका भी भाग्य बढ़ेगा। और जैसा मैं बता चुका हूँ, अगर उनके साथ मिलकर भी आप कोई कार्य करना चाहते थे उसके लिए भी वर्ष बहुत अच्छा है। जो तीसरा भाव है ये चौथे से बारहवां है, यानी कि आ, आप अपनी कोई प्रॉपर्टी बेचना चाहते थे तो उसके लिए भी बहुत अच्छा साल है। और जैसा मैं बता चुका हूँ ये सप्तम से नवम स्थान है, यानी कि जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए तो पूरा ही वर्ष बहुत अच्छा है। कई ऐसे लोग भी होते हैं जो अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, जॉब कर रहे हैं, लेकिन उनको एक मौका चाहिए होता है। और क्योंकि मिथुन की बात कर रहे हैं जिनके स्वामी बुध हैं, व्यापार के कारक, ये लोग हमेशा चाहते हैं कि कोई ना कोई बिजनेस करे। तो ये वो वर्ष है जब आप अपना नया बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं। ये जो तीसरा भाव है, पंचम से ग्यारहवा है, स्टूडेंट्स के लिए वृद्धि ही वृद्धि, स्टूडेंट्स के लिए पूरा साल लाभ ही लाभ होगा। और ये जो स्थान है ये लग्न से तीसरा है, ये यात्राएं तो दिखाता ही है, यानी कि आपको कई यात्राएं करने का अवसर प्राप्त होगा। आपके जीवन की यात्रा भी जो रुक सी गई थी वो भी अब तेज़ गति से आगे बढ़ेगी। तो बहुत अच्छे प्रभाव आपको ये जो ग्यारहवा भाव है और तीसरा भाव है ये देकर जाने वाले हैं। दोनों ही भाव कहीं ना कहीं इच्छाओं से जुड़े हैं। एक बात तो स्पष्ट है कि ये पूरा ही जो साल है आपकी कई इच्छाएं पूरी होने वाली हैं। तो इन सब चीज़ों का अवश्य लाभ उठाइए। कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट्स नहीं है, लेकिन फिर भी देखिए क्या है कि जब तीसरा भाव और ग्यारहवा भाव दोनों ही इतना इम्पैक्टेड है, ये दोनों क्या है, ये काम त्रिकोण के स्थान है, ये इच्छाएं बढ़ाते हैं। तो जब इच्छाएं तीव्र गति से बढ़ती हैं तो मन विचलित होता है, और मन एक ऐसी चीज़ है जिस पर हमारा नियंत्रण यूजुअली नहीं रहता। और जब इच्छाएं भी बढ़ती हैं और मन भी नियंत्रित नहीं है तो व्यक्ति उल्टे सीधे काम करता है। तो थोड़ा अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल कीजिएगा, क्योंकि ये पूरा वर्ष वो है जब आपकी इच्छाओं का वेग बहुत स्ट्रांग रहेगा और अधिकतम हम लोग अपनी इच्छाओं के तले दबके ही या उसके वेग में ही कुछ गलत काम करते हैं। ये साल वो है, क्योंकि देखिए जो ग्यारहवां स्थान है वहाँ पर जो राशि है वो शनि महाराज की नीच की राशि है। तो कभी-कभी इस साल में आप जल्दबाजी में कुछ करने के चक्कर, कुछ कमाने के चक्कर में, जल्दबाजी में कुछ प्राप्त करने के चक्कर में, जल्दबाजी में अपनी इच्छाओं को पूरा करने के चक्कर में कुछ गलत कार्य भी कर सकते हैं, कुछ अनमॉरल कार्य भी कर सकते हैं, कुछ अनसोशल कार्य भी कर सकते हैं। तो अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल करके रखना है। इसके साथ ही आ, आपका अपनी सेहत पर बहुत खर्चा होगा इस साल। मैं ये नहीं कह रहा कि सेहत बहुत ज़्यादा लंबे समय तक ख़राब रहेगी या फिर कुछ बहुत सीरियस हो सकता है, खैर वो कुंडली पे डिपेंड करता है बहुत ज़्यादा, लेकिन पूरे वर्ष निरंतर कुछ कुछ समय में आपको कुछ ना कुछ सेहत पर खर्चा करना पड़ेगा। इसके साथ ही छोटे मोटे एक्सीडेंट के योग भी बन जाते हैं, क्योंकि चौथे से बारहवां स्थान भी एक्टिवेट हो रहा है। तो अगर आप वाहन चलाते हैं, बहुत ज़्यादा ड्राइव करते हैं, बहुत ज़्यादा यात्राएं करते हैं, तो थोड़ा इन सब चीज़ों का ध्यान दीजिएगा। और हाँ, घर में ईगो क्लैशेस बहुत हो सकते हैं, स्पेशली अगर आप सबसे ज़्यादा अर्निंग मेंबर हैं इस घर, अपने घर के, तो बहुत ज़्यादा संभावना है कि आपका जो ईगो है, अहम है, वो बहुत बढ़ जाएगा और उसके कारण घर में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं।
जहाँ तक सेहत की ओवरऑल बात है, आपको थायराइड की प्रॉब्लम, लोअर बॉडी में कोई प्रॉब्लम, जॉइंट्स की प्रॉब्लम और हार्मोनल डिसऑर्डर्स ज़्यादा तंग करेंगे, तो इन सब नेगेटिव पॉइंट्स का भी ध्यान अवश्य रखिएगा। उपाय की बात करते हैं। पहला उपाय आपको दो बृहस्पतिवार करना है। क्या उपाय करना है? शिव मंदिर जाइए, एक पात्र में दूध लीजिए, उसमें कुछ काले तिल और जौ के दाने डालिए और थोड़ा सा केसर डालिए, यानी कि कुछ केसर के दाने डालिए, और इस द्रव्य से आप महादेव का अभिषेक कीजिए। अभिषेक करने के बाद जल से अभिषेक कर दीजिए। फिर वहाँ बैठकर बृहस्पति चालीसा, शिव चालीसा तीन तीन बार पाठ करना है। इसके साथ ही आपको काली माता के मंदिर में एक नारियल अर्पण करना है दो शनिवार को, और दो सरसों के तेल के दिए भी जलाकर काली चालीसा का दो बार पाठ करना है। ये उपाय आप कर लेंगे। कब करने हैं? जब भी वीडियो देखिए उसके अगले बृहस्पतिवार और शनिवार से आप स्टार्ट कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।